नमस्कार, इस वीडियो में हम Reckeweg R26 जो कि जर्मन की होम्योपैथिक दवा है, उसके लाभ और उपयोग कैसे करना है उसकी चर्चा करेंगे। तो आइए समझते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरा हर वीडियो आप तक पहुंच सके। हमारे दैनिक जीवन में कमजोरी, थकान और सुस्ती लगना एक आम समस्या है, लेकिन कुछ लोगों को थकान और सुस्ती बहुत अधिक लगती है, जिससे वह थोड़ा काम करके ही थक जाते हैं और उन्हें नींद भी बहुत आती है। काम करने में यह लोग आलस करते हैं, काम करने के लिए उठने का भी मन नहीं करता और उस काम को करने के लिए टाल मटोल भी बहुत करते हैं। इनकी आंखें हमेशा भारी रहती है नींद से। सुस्ती कई बार वैवाहिक जीवन को भी प्रभावित करती है। इन सभी समस्याओं के लिए होम्योपैथिक में एक दवाई मौजूद है जिससे आपकी मानसिक और शारीरिक दोनों प्रकार की थकान कम हो जाएंगी। कई बार शारीरिक और मानसिक थकान के कारण शरीर और नसों में भी दर्द होता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होने के कारण भी ऐसी समस्याएं होती हैं, तो यह दवाई उन सभी को ठीक करती है। इस दवाई का नाम है Reckeweg R26। यह दवाई डॉक्टर रेकवेग की जर्मनी की दवाई है और इन समस्याओं के लिए बहुत ही असरदार है। शरीर की जो ताकत नष्ट हो जाती है उसे यह दवाई वापस शरीर में पैदा करती है। अगर हमें सुस्ती लग रही है किसी काम से या शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो गई है तो यह दवाई बहुत ही लाभ पहुंचाती है। R26 में कई सारी होम्योपैथिक दवाइयां मिली हुई हैं जो कि मिलकर शरीर और मस्तिष्क की सुस्ती को ठीक करती है। ये दवाइयां हैं acid nitric, acid phosphoric, calcium iodatum, ferrum iodatum और Sulphur Iodatum. इन सभी का अपना अपना एक महत्व है, इन सभी के बारे में एक बार समझ लेते हैं। Acid Nitric, अगर शरीर में ताकत की कमी हो जाती है तो कोई भी काम करने पर दिल बहुत तेजी से धड़कता है और सांस भी फूलने लगती है। इसके लिए यह दवाई बहुत ही लाभदायक है। अगर सुबह सोकर उठने पर शरीर में पसीना बहुत होता है तो भी यह दवाई उसमें लाभ पहुंचाती है। शाम को या रात में अगर शरीर से पसीना निकलता है तो भी यह दवाई बहुत फायदेमंद साबित होती है। सुबह की सुस्ती महसूस होती है अगर सुबह में, तो यह दवाई उस सुस्ती को भी बहुत कम कर देती है और यह दवाई R26 में डली हुई है। दूसरी दवा है Acid Phosphoric. यदि आपको बहुत अधिक थकान महसूस हो तो यह दवाई सबसे अधिक लाभदायक है। खासतौर पर यदि आपको मानसिक थकान बहुत ज़्यादा होती है जिसके कारण कभी-कभी चक्कर भी आ जाता है, तो यह दवाई उसमें बहुत अधिक लाभ पहुंचाती है।
तीसरी दवा है Calcium Iodatum. यह दवाई थायराइड ग्रंथि पर असर करती है और थायराइड के मरीज जिन्हें सुस्ती और थकान बहुत ज़्यादा होती है, यह उन्हें ठीक करने में बहुत ज़्यादा असरदार है और यह दवाई बहुत अच्छी है। Ferrum Iodatum, यह दवाई एनीमिया की समस्या के लिए बहुत ही असरदार है। यदि आपके शरीर में खून की कमी है जिसके कारण सुस्ती, कमजोरी महसूस होती है, तो यह दवाई शरीर के हीमोग्लोबिन को बढ़ाती है और सुस्ती, कमजोरी की समस्या को भी कम करती है। अंतिम दवा इसमें डली है सल्फर आयोडाइड, जिसे Sulphur Iodatum भी कहते हैं। यह दवा चर्म रोगों को दूर करने के लिए बहुत ही असरदार औषधि है। चेहरे पर के मुहासे को ठीक करती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। अब हम इस दवा का इस्तेमाल कैसे करना है इसके बारे में समझ लेते हैं। R 26 दवा पीने की विधि को देख लें। एक चौथाई कप पानी में r 26 की 15 से 20 बूंद डालनी है और इसे हमें पीना है। इस विधि से आपको r 26 का सेवन दिन में कम से कम 3 बार जरूर करना है। आपको यह दवा हर बार खाना खाने के 1 घंटे पहले पीना है। यदि आपके शरीर में बहुत सुस्ती है और थकान रहती है तो यह दवाई आपको 1 से 2 महीने तक लगातार इस्तेमाल जरूर करना है। इससे आपकी सुस्ती, थकान, एनीमिया और बाकी कई समस्याएं ठीक हो जाएंगी। जिन लोगों को बहुत थकान रहती है, चाहे वह दिखने में ऊपर से कितनी ही स्वस्थ हों, उन्हें भी यह दवाई जरूर लेनी चाहिए, क्योंकि कई बार मानसिक थकान के कारण भी शरीर टूटता है और कमजोरी, सुस्ती महसूस होती है। यह दवाई आपको किसी भी बड़ी होम्योपैथिक दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। करीब इस दवाई का मूल्य है 220 रुपये और इस दवाई का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, तो आप निसंकोच इस दवा का सेवन कर सकते हैं और इससे आपकी सुस्ती, कमजोरी, थकान बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर समझने में परेशानी आ रही हो या आप ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं या आप अपने एड्रेस पे दवा मंगवाना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर nine double zero six two four two six five eight पर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पर मिल जाएगा। दो दवा लेने के बीच हमेशा 15 मिनट का गैप दें। खाना खाने के आधे घंटे पहले या आधे घंटे बाद ही दवा लें। कच्चा प्याज और खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। W S I, Reckeweg, S B L, Edel किसी भी कंपनी की दवा आप ले सकते हैं, सभी अच्छी है। धन्यवाद।